आइए बच्चों, आज हम पढ़ेंगे NIOS बोर्ड की book second chapter number 11 Bihari. अब Bihari जो है अपने दोहों में क्या समझाना चाहते हैं, पहले हम Bihari जो कवि है उनके बारे में थोड़ा परिचय देख लेते हैं। अब ये जो है रीतिकालीन काव्य के प्रतिनिधि माने जाते हैं, यानी Bihari को रीतिकाल का प्रतिनिधि माना जाता है। उन्होंने अपनी कविताओं में श्रृंगार रस, भाषा और अन्य कई लीलाओं से परमात्मा की भक्ति को बताया है। अब यहाँ पर ये बता रहे हैं Bihari कि भक्त जो है वो अलग-अलग तरह से भगवान को रिझाने के लिए या पुकारने के लिए अलग-अलग प्रयत्न करते हैं। कभी भक्त उनकी लीलाओं का गान करते हैं, कभी उनसे भक्ति के रूप में उनको याद करते हैं, और जब एक भक्ति का स्तर यह आता है कि भक्त जो है वो भगवान की बराबरी करने, यानी कि उसको मित्र के रूप में, सखा के रूप में समझता है। भक्ति करने का स्तर यह भी होता है कि कोई प्रेमी के रूप में उसको पुकारता है, कोई अपने पति के रूप में उसको पुकारता है, लेकिन यहाँ पर भक्त जब इस भक्ति के स्तर पर पहुंच गया है, जब वो भगवान की बराबरी करने लग जाता है तो उसको एक अलग तरह से पुकारता है, वो होता है उल्हाना देकर, क्योंकि उस समय वो मित्र के रूप में पुकारता है और उसको उल्हाना दे रहा है। अब कैसे उल्हाना दे रहा है, तो इस प्रस्तुत दोहे में भी ये उल्हाना देते हुए उसके अंतरंग में, यानी कि उसके जो इंटरनल इमोशंस हैं उनको बताने के लिए भक्त भगवान को कह रहा है कि कब को टेरत दीन रट होत न श्याम सहाय, तुमहु लागी जगत गुरु जगन्नाथ जगवाए। कह रहा है कि हे परमात्मा, कब को टेरत दीन रट, कि मैं कब से दीनता के स्वर में रट रहा हूँ, यानी तुमको बार बार पुकार रहा हूँ। क्या पुकार रहे हैं कि कब को तेरत, की बहुत लंबे समय से तुझको याद कर रहा हूँ। होत न श्याम सहाय, कि तुम सहाय नहीं हो रहे हो। हे श्री कृष्ण, श्याम जो है वो श्री कृष्ण को बताया है यहाँ पे, तो होत न श्याम सहाय, कि हे श्याम, हे श्री कृष्ण, तुम सहाय नहीं हो रहे हो, यानी तुम सामने प्रकट नहीं हो रहे हो, अर्थात तुम दर्शन नहीं दे रहे हो। तुमहु लागी जगत गुरु, हे जगत के गुरु, हे जगन्नाथ, तुमको लग गई है, तुमहु लागे यानी तुमको लग गई है, क्या लग गई है? जगन्नाथ जग वाय, जग यानी संसार की, वाय यानी हवा, कि तुम्हें भी इस संसार की हवा लग गई है। जिस तरह से इस संसार में संसार के जो लोग हैं वो अपनी प्रशंसा, अपने पद प्रतिष्ठा, मान सम्मान में उलझे हुए हैं। हर एक को अपना काम निकलवाने आता है, लेकिन कोई किसी का साथ नहीं देता, कोई किसी के दुख में हाथ नहीं बटाता। तो हे श्याम, हे श्री कृष्ण, क्या तुमको भी इस संसार की हवा लग गई है क्या कि मैं तुमको दीनता के स्वर में, यानी कितने लंबे समय से प्रार्थना कर रहा हूँ, तुमको याद कर रहा हूँ, तुमको पुकार रहा हूँ, लेकिन तुम सहाय नहीं हो रहे हो, यानी कि तुम प्रकट नहीं हो रहे हो, मुझे दर्शन नहीं दे रहे हो। मकराकत गोपाल के कुंडल सोहत कान, धन्यो मनो ही घर समर ड्योड़ी लसत निशान। अब यहाँ पर ये जो दोहा है ये महाकाव्य Bihari का जो है वो Bihari सतसई में से लिया गया है। यहाँ पर Bihari क्या बताना चाह रहे हैं, उससे पहले हम मकराकृत को क्या बताया है वो ब-, बताना चाह रहे हैं। अब यहाँ पर जो कामदेव है, जो कामदेव है वो मगर यानी कि मगरमच्छ की आकृति के जो कुंडल हैं वो कृष्ण के कान पर शोभायमान है, तो उसका बयान कर रहे हैं। अब कामदेव जो है वो अलग-अलग तरह से प्रहार करता है। शास्त्रों में कामदेव को बहुत बड़ा धनुर्धर बताया गया है कि वो इस तरीके से बाण चलाता है कि पता नहीं पड़ता है कि किस तरह से किसके हृदय में उसने अपना बाण डाल दिया हो, यानी किसको मोहित कर लिया हो अपने ऊपर। तो ये कामदेव को यहाँ पर मकराकृत के रूप में बताया है कि गोपाल के जो कुंडल हैं, जो उसके कानों के जो कुंडल हैं, वो उसके कानों पर मगरमच्छ की आकृति के इस तरह से हैं कि ऐसे लग रहा है कि जैसे कामदेव ने उस कान के द्वार के द्वारा उनके हृदय पर अपना अधिकार जमा लिया है, यानी उनके हृदय को अपने वश में कर लिया है। धन्यो मन्यो हिय घर समर, हिय घर यानी हृदय रूपी घर में उसने अपना डेरा जमा लिया है। किसने? कामदेव ने। कामदेव आया कहाँ से है? यहाँ सिखा रहे हैं कि कामदेव श्री कृष्ण भगवान के कान के द्वार के जरिए वो उनके हृदय रूपी घर तक पहुंच गया है। ड्योढ़ी लसत निशान, कि वो द्वार पर निशान यानी द्वार पर अपने चिन्ह प्रकट कर रहा है। यानी कि यहाँ पर यह बताना चाह रहे हैं कि श्री कृष्ण का जो मनमोहक रूप है, उस रूप ने ऐसे मोह लिया है, ऐसे सम्मोहित कर लिया है कि मानो यह लगता है कि कामदेव ने अपने धनुष बाणों के द्वारा श्री कृष्ण के ऊपर हम सबको मोहित कर लिया है। यानी यहाँ पे श्री कृष्ण के रूप सौंदर्य का बखान किया गया है।
अब दोहा नंबर तीन पढ़ते हैं Bihari का। क्या कह रहे हैं कि जब जब वह सुध कीजिए तब तब सब सुध जाही, आंखन आंखी लगी रहे आंखें लागत नाही। अब यहाँ पर Bihari जो है वो रीतिकाल के महाकवि हैं। ये बताना चाह रहे हैं कि प्रस्तुत दोहे में एक नायिका जो है वो अपने नायक के लिए यह बोल रही है। अब ये दोहा नायक भी नायिका के लिए बोल सकता है, एक प्रेमी अपनी प्रेमिका के लिए बोल सकता है, एक प्रेमिका अपने प्रेमी के लिए बोल सकती है। अब क्या बोल रही हैं, जब जब वह सुध कीजिए, कि जब जब मुझे अपने प्रियतम की याद आ रही है, यानी कि वो एक विरहग्रस्त नारिका है, यानी कि उसकी विरह में, उसकी याद में वो बैठी हुई है, बहुत व्याकुल है और उनको याद करते हुए कह रही है कि जब जब मैं तुझे याद कर रही हूँ तब तब सब सुधि जाही, कि तब मैं क्या करती हूँ, सारी सुध बुध खो बैठती हूँ। यानी जब जब वह सुध कीजिए, जब जब मैं उनको याद करती हूँ तो मुझे अपनी सुध बुध नहीं रहती है। कैसे नहीं रहती है, आंखन आंखें लगी रहे, कि जैसे ही उनकी आंखों में आंखें लगी रहती हैं, यानी कि मेरी आंखें उनकी आंखों को जैसे ही याद में लगी रहती हैं, याद कर रही होती हैं, तो क्या होता है, आंखें लागत नहीं, तो और कोई इन आंखों में याद ही यानी दिखता ही नहीं है। जैसे ही मैं अपने पति को, अपने प्रियतम को, अपने सखी को याद करती हूँ तो उनकी आंखों में ही आंखें डालती रहती हूँ, यानी कि उनकी आंखें मुझ संग ऐसे लगी रही हैं कि इन आंखों को और कुछ दिखता ही नहीं है। अब यह दोहा एक सखी का सखा के लिए हो सकता है, एक नायक का नायिका के लिए हो सकता है और एक नायिका का नायक के लिए हो सकता है। मतलब ये एक प्रेमी अपनी प्रेमिका के लिए भी बोल सकता है और एक प्रेमिका अपने प्रेमी के लिए भी बोल सकती है। आइए चौथे दोहे में देखते हैं। कनक कनक ते सौ गुना मादकता अधिकाए, वा खाए बौरात है या पाए बौराए। अब यहाँ पर Bihari क्या कहना चाह रहे हैं, यह बताना चाह रहे हैं कि इस संसार में जो धन का नशा है, जो वैभव का नशा है, जो पद और प्रतिष्ठा और प्रशंसा का नशा है, वो ऐसा नशा है कि वो किसी मादक पदार्थ से कहीं अधिक दिखता है। अब कैसे दिखता है, कनक कनक ते सौ गुना। अब यहाँ पे दो बार कनक कनक कहा है। एक कनक का मतलब होता है सोना और दूसरे कनक का मतलब है मादक पदार्थ, यानी कि नशीली वस्तु। अब कैसे नशीली वस्तु है कि सौ गुनी, यानी सोने से भी सौ गुना नशा जो है वो किसमें होता है, मादक पदार्थ में। लेकिन यहाँ Bihari क्या बताना चाह रहे हैं कि जब किसी व्यक्ति को अधिक संपत्ति या धन संपदा मिल जाती है तो उस धन का नशा उस व्यक्ति को मादक पदार्थ से सौ गुना अधिक चढ़ जाता है। मादकता अधिकाय यानी अधिक मादकता यानी नशा चढ़ जाता है। वाह खाए बोराते, वाह का मतलब जो ये मादक पदार्थ हैं वो जब खाते हैं तो बौराए जाते हैं, यानी वो नशे में चल जाते हैं, पगलाए जाते हैं वो लोग। लेकिन जब क्या कहते हैं, या पाए बौराए, या यानी ये वस्तु, ये कौन सी वस्तु, सोना, धन संपदा अगर किसी को मिल जाती है या पाए, यानी उसको तो पाते ही बौराए जाते हैं, यानी पगला जाते हैं। अब इसका भावार्थ क्या है, कवि ये स्पष्ट रूप से बताना चाह रहा है कि इस संसार में लोगों को धन संपत्ति का नशा ऐसे चढ़ जाता है कि मानो वो तो पाते ही पगला जाते हैं, यानी पागल हो जाते हैं। उनको अपनी सुध बुध नहीं होती है, वो अपने संस्कारों को, अपनी इंसानियत को भूल जाते हैं। वो उस नशे में इतना चूर हो जाते हैं कि वो गर्दन ऊंची आसमान में करके, आंखें बंद करके ऐसा चलते हैं कि उनको पता ही नहीं पड़ता है कि दुनियादारी क्या होती है, क्या स्वाभिमान है, क्या इज्जत है, क्या मानवता है। ये बताना चाह रहे हैं कि वो मादक पदार्थ तो इंसान जब खाता है तो उस खाने के बाद उसकी गर्दन झुक जाती है, और जब वो नशा उतर जाता है कुछ समय बाद तो वो प्राणी जो है, वो जीव जो है, वो व्यक्ति जो है वापस अपनी मूल अवस्था में आ जाता है। लेकिन ये जो सोने का नशा है, धन संपदा का नशा है, वो तो उनको इतनी अधिक देर तक चल, चल जाता है कि उनका नशा कभी भी उतरता नहीं है। वो अपनी मा-, जो मानवता है, जो उनका स्वाभिमान है, वो भूल जाते हैं। सघन कुंज छाया सुखद शीतल सुरभि समीर, मनु हवे जात अजो वा यमुना के तीर। अब यहाँ पर जब श्री कृष्ण गोकुल में रह रहे थे तो उस स्थिति को थोड़ा सा बताया है कवि ने कि गोकुल में रहते हुए गोपियों को बहुत अधिक प्रसन्नता होती थी, कृष्ण के द्वारा वो बहुत ही प्रसन्न रहती थी। अब जब वो गोकुल छोड़ करके चले गए हैं तो कोई गोपी जो है वो बहुत ही व्याकुल हो गई हैं। उनकी याद में जो वहां के जो दृश्य हैं वो उनको टीस पहुंचा रहे हैं। और क्या लग रहा है, सघन कुंज छाया सुखद, कि सघन कुंजों की जो छाया है वो सुखद अब नहीं लग रही है, तब तक नहीं लग रही है जब तक शीतल सुरभि समीर, कि शीतल यानी ठंडी हवाएं भी जो चल रही हैं वो भी पसंद नहीं आ रही हैं। मनु हवे जात अजो वह वा यमुना के तीर, लेकिन जब यमुना के तट पर गोपी जाती है और वहां पर जब उसको कृष्ण की याद आती है कि किस तरह से कृष्ण जो है उनके साथ लीलाएं कर रहे थे, रास लीला कर रहे थे, उनके साथ खेल रहे थे, बांसुरी बजा रहे थे, और किस तरह से उनका जो मनोवर्णन है वो उनको जब याद आता है गोपी को, तो गोपी कहती है कि यमुना के तीर पर, तट पर जाने के बाद जब वो गर्मी की हवाएं अगर टीस पहुंचा रही हो, लेकिन जब श्री कृष्ण की याद आ जाती है, उसके साथ बिताए हुए दिनों को जब हम याद कर रहे हैं, उसके साथ जो रास की लीलाएं हैं वो खेलते खेलते हमें जो वो दिन याद आ रहे हैं, तो मानो ऐसे लग रहा है कि ये जो सघन पुंज की जो गर्म हवाएं हैं वो भी शीतल लगने लगी हैं। जो यमुना के तट पर गर्मी का अनुभव होने लगना चाहिए वो भी हमें नहीं लगता है, क्योंकि हम तो वापस उन्हीं पुराने दिनों को जो हमने श्री कृष्ण के साथ बिता रखे थे वही हमको याद आ रहे हैं। तो उस मनोदशा को देखते हुए गोपी यह बताना चाह रही है कि अब यमुना के तट पर आकर सारी जो हवा गर्म है वो हमें क्या होने लगी है, शीतल सुरभि समीर, कि वो जो हवा है वो भी शीतल लगने लगी है, सघन कुंज भी छायावाद होने लगे हैं। और यमुना के तट पर बैठ करके कृष्ण के सानिध्य में जब हम अपने आप को पाते हैं तो हमें वो सारा दृश्य जो है वो लुभायमान लगता है और वहां का कोई भी वातावरण हमें टीस नहीं करता। अब Bihari के छठे दोहे में देखते हैं क्या है। बतरस लालच लाल की मुरली धरी लुकाए, सौह करें बोहन हंसे then कहे नटी जाए। अब यहाँ पर गोपियों को कृष्ण से बात करना बहुत अच्छा लग रहा है। वो जान पूछ के उसको खिजा रही है कि जान पूछ के उसको ऐसे कर रही है कि जैसे बार बार कृष्ण जो है वो उनके पास आए और उनसे बात करें। तो यहाँ पर कह रहा है बतरस लालच लाल की, बतरस यानी बातें करना, बातें करने की लालच हो रही है किससे, लाल से, यानी श्री कृष्ण से बातें करने की लालच में मुरली धरी लुकाए, कि उसकी जो मुरली है, उसकी जो बांसुरी है कृष्ण की, वो किसी गोपी ने छुपा दी।
अब क्या करें, सौह करें, बोहन हंसे। कृष्ण उनसे बार बार लेने की कोशिश कर रहे हैं कि मेरी बांसुरी दो, मेरी बांसुरी दो, यानी कृष्ण द्वारा सौगंध देने पर भी वो क्या कर रहे हैं, बोह हंसे, यानी अपने बोहों में, यानी अपने आईब्रोज को ऐसे एक्टिवेट कर रहे हैं, ऐसे क्रियाकलाप कर रहे हैं कि वो बाहों में मुस्कुरा रही हैं, उसको आश्वासन दे रही हैं कि अभी दे रहे हैं, ऐसे करके फिर वापस क्या कर रही हैं, देन कहे नट जाए, कि देने की कह करके और वो नट जा रही हैं, यानी मना कर रही हैं। यहाँ पर यह कहना चाह रहे हैं कि कृष्ण से बार बार बात करने के लिए गोपियां प्रयत्न कर रही हैं और इस बात के कारण वो क्या कर रहे हैं, उनकी मुरली को छुपा दिया। अब उसकी मुरली को छुपा दिया, कृष्ण जो है वो बार बार सौगंध देते हुए उसको मुरली लेने की कह रहे हैं, लेकिन गोपियां उनको खिजाते हुए अपनी बाहें ऊंची करते उनको क्रियाकलाप ऐसे फेस स्ट्रक्चर, वो अपना चेहरा ऐसे कर रही है और मुस्कुरा दे रही है कि अभी दे रहे हैं, और वापस वो देने के लिए नट जाती हैं। सातवां नंबर दोहा देखते हैं। कहलाने एकत बसत अहि मयूर मृग भाग, जगत तपोवन सो कियो दीर्घ दाग निदाग। अब इसका क्या मतलब है, यहाँ पर जो Bihari हैं, रीतिकाल के महाकवि Bihari ने Bihari सतसई में से ये दोहा लिया है और उसमें यह बताया गया है कि यहाँ पर प्रकृति का ऐसा चित्रण किया है जहाँ पर बहुत तेज गर्मी का वातावरण बताया हो, यानी कि यहाँ पर गर्मी के दिनों में भी कैसे बैठे हैं वो बताया है। कौन बैठे हैं, आपस में स्वाभाविक रूप से शत्रुता का भाव रखने वाले भी इस तरह से एकता में बैठे हैं कि मानो ऋषि मुनि जो हैं वो तपोवन में एक साथ बैठे हों। अब क्या बता रहे हैं, कहलाने एकत बसत, कि एकता के स्वरूप में बसत बैठे हुए हैं। कौन बैठे हुए हैं, अहि मयूर मृग बाघ, सांप मोर हिरण और बाघ, ये सारे शारीरिक रूप से और स्वाभाविक रूप से एक दूसरे के शत्रु कहलाए जाते हैं, लेकिन फिर भी आज वो एक साथ बैठे हुए हैं। कैसे बैठे हुए हैं, जगत तपोवन सो क्यों, कि ऐसे लग रहा है कि ये जो जगत है जहां वो बैठे हुए हैं वो इनके लिए वो तपोवन की भूमि है। यानी जिस प्रकार दीर्घ धाग निधाग, कि जिस प्रकार ऋषि मुनि तपोवन में यानी कि तपस्या वन में बैठ करके, गर्मी में बैठ करके और किस प्रकार तपस्या करते हैं, उसी प्रकार यहाँ बताया है कि वो शत्रुता का गुण रखने के बावजूद भी एक दूसरे के साथ ऐसे बैठे हैं जैसे कि एकता के स्वरूप में बैठे हों और सारे ऋषि मुनियों की तरह बैठे हैं जैसे वो तपोवन में बैठे हुए हैं।